नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शक्ति सिंह और आप देख रहे हैं ABP Ganga का डिजिटल प्लेटफॉर्म। हम आपको बताने जा रहे हैं गाजियाबाद की तीन बड़ी खबरें। पहली खबर है गाजियाबाद के थाना खोड़ा क्षेत्र से, जहां पर एक 55 वर्षीय जगदीश नामक व्यक्ति अपने घर लौट रहा था जागरण देखकर, तभी बीच रास्ते में उसे एक शख्स ने चाकुओं से गोद दिया, जिसके बाद उसकी मौत हो गई। इस बात से लेकर जो क्षेत्र के जो लोग थे उनमें काफ़ी डर और दहशत का माहौल देखने को मिला। यह पूरी घटना सीसीटीवी में कैद हो गई, जिसमें साफ तौर पर देखा जा रहा था एक के बाद एक तीन चाकू मारे जाते हैं जगदीश को, जिसके बाद पुलिस ने इस पूरे मामले का खुलासा करते हुए इसमें विनीत भाटी नामक युवक को गिरफ्तार किया। वहीं गाजियाबाद गाजियाबाद की दूसरी बड़ी खबर है, ये भी खोड़ा थाना क्षेत्र से ही है, जहां पर 141 दिन पहले एक नाबालिग किशोरी के साथ दो सगे भाई गैंगरेप की घटना को अंजाम दे देते हैं। एक ही मकान में रहते थे किराए पर, तभी ये इस वारदात की वारदात को अंजाम देते हैं, जिसके बाद ये जो नाबालिग छात्रा थी उसके घर वालों को मालूम चला तो उन्होंने थाने में एफआईआर कराई। इस पूरे मामले में 141 दिन बाद कोर्ट ने सज़ा सुनाई। इसमें दोनों भाइयों को दोषी करार देते हुए पचास-पचास हजार रुपये का जुर्माना और उम्र कैद की सज़ा सुना दी गई है। वहीं तीसरी खबर है गाजियाबाद के नगर निगम से। अब गाजियाबाद के नगर निगम में जो शहर मेयर थी और जो पार्षद थे उनका कार्यकाल समाप्त हो गया है। अब जो शहर की व्यवस्था है उसकी जिम्मेदारी अधिकारियों पर आ गई है। अब शहर की जो व्यवस्था है, सफाई व्यवस्था है या नाली खड़ंजे की जो जिम्मेदारी है, उस सभी को देखेंगे गाजियाबाद के नगर निगम के अधिकारी व गाजियाबाद के जिला अधिकारी। धन्यवाद।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।